जय गुरु महाराज। नमस्कार दोस्तों। क्षमा का जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। व्यक्तित्व का अद्भुत गुण है क्षमा। यदि इंसान कोई गलती करे और उसके लिए माफ़ी मांग ले तो सामने वाले का गुस्सा काफ़ी हद तक दूर हो जाता है। जिस तरह क्षमा मांगना व्यक्तित्व का एक अच्छा गुण है, उसी तरह किसी को क्षमा कर देना भी इंसान के व्यक्तित्व में चार चाँद लगाने का काम करता है। माफ़ करने वाले व्यक्ति की हर कोई तारीफ़ करता है और उसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैल जाती है। कवियों ने क्षमा को अपने अपने ढंग से परिभाषित किया है। क्षमा बरन को चाहिए छोटन को उत्पाद, कहाँ रहीम हरि को घटियो जो भृगु मारी लात। जैसी पंक्तियाँ यही संदेश देती है कि क्षमा करना बड़ों का दायित्व है। यदि छोटे गलती कर देते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि उन्हें माफ़ न किया जाए। वहीं रामधारी सिंह दिनकर ने कहा है कि क्षमा वीरों को ही सुहाती है। उन्होंने लिखा है, क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसका क्या जो दंतहीन विषहीन विनित सरल हो। वह लिखते हैं, सहनशीलता क्षमा दया को तभी पूजता जग है, बल का दर्प चमकता उसके पीछे जब जगमग है। क्षमा को सभी धर्मों और संप्रदायों में श्रेष्ठ गुण करार दिया गया है। जैन संप्रदाय में इसके लिए एक विशेष दिन का आयोजन किया जाता है। मनोविज्ञानी भी क्षमा या माफ़ी को मानव व्यवहार का एक अहम हिस्सा मानते हैं। उनका कहना है कि यह इंसान की ज़िंदगी का एक अत्यंत महत्वपूर्ण पहलू है। क्षमा का मनुष्य के व्यक्तित्व में बहुत महत्व होता है। यदि आदमी गलती कर दे और उसके लिए माफ़ी नहीं मांगे तो इसका मतलब यह हुआ कि उसके व्यक्तित्व में अहम संबंधी विकार हैं। माफ़ी मांगना और माफ़ कर देना दोनों ही इंसानी व्यक्तित्व को परिपूर्ण करने वाले तत्व हैं। लेकिन कुछ लोग जो जानबूझकर बार बार लगातार और मूर्खतावश या अहंकारवश गलती करते हैं, उन्हें कभी माफ़ नहीं करना चाहिए। आज के ज़माने में माफ़ करने वाला बेवकूफ़ समझा जाता है। अगर कोई आपके व्यक्तित्व को बार बार अपमानित करने की कोशिश करें तो समय यह कहता है कि ऐसे व्यक्ति का त्याग करना ही मुनासिब है। श्री सदगुरु महाराज की जय।